हाल ही में गुजरात और हिमाचल के चुनाव हुए हैं, जिसमें सोनिया गांधी और अरविंद केजरीवाल का पाला नीचे जाता हुआ दिख रहा है। चुनाव के आंकड़ों से पता चला है कि नरेंद्र मोदी हिमाचल और गुजरात पर अपना परचम लहराने वाले हैं। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि बीजेपी अपने जेब में गुजरात का 150 सीट का ब्लूप्रिंट लेके घूम रही है और हिमाचल में 60 से 70 सीटों की बहुमत के साथ आने वाली है। जैसा कि आपको पता है, गुजरात और हिमाचल दोनों का ही समीकरण अलग-अलग है, इसलिए सबसे पहले हम आपको हिमाचल में क्या होने वाला है उसके बारे में बताते हैं। राजनीतिक नियमों के अनुसार हर पाँच साल में नई सरकार को चुना जाता है, इसीलिए सोनिया और केजरीवाल को लग रहा था कि इस बार हिमाचल में उनका परचम लहरा सकता है। जैसा कि आपको पता ही है कि 2017 से पहले हिमाचल में कांग्रेस की सरकार थी, जिसके बाद बीजेपी 2017 में अड़सठ में से चवालीस सीट जीतकर सरकार बना चुकी है। बता दें कि किसी भी सरकार को पूर्ण बहुमत के लिए 35 सीट जीतनी होती है। वहीं हिमाचल प्रदेश में बीजेपी की जयराम ठाकुर सरकार के खिलाफ लोगों के बीच गुस्सा बना हुआ था, पर चुनाव से एक महीने पहले अमित शाह ने गुजरात और हिमाचल को लेकर एक रिपोर्ट मांगी थी, जिससे ये पता चला था कि बीजेपी हिमाचल में चुनाव हार सकती है। इस पर अमित शाह ने अपने त्रिशूल प्लान में योगी आदित्यनाथ को भी जोड़ लिया था। वहीं पाँच दिन के अंदर हिमाचल में योगी आदित्यनाथ ने सोलह रैलियां की, जिसके बाद हिमाचल की हवा बदल गई। बीजेपी को इस बार हिमाचल में विधानसभा की अड़सठ सीटों में से 45 से 50 सीटें मिलने का अनुमान लगाया जा रहा है और कांग्रेस को 20, आम आदमी को एक भी सीट ना मिलने का अनुमान लगाया जा रहा है। मतलब ये है कि हिमाचल में फिर से बीजेपी की सरकार बनने जा रही है। वहीं आपको बता दें कि पीएम मोदी हो या उनकी पार्टी का कोई भी सदस्य, सबने सबसे ज्यादा पसीना गुजरात चुनाव में ही बहाया है। आपको पता ही है कि गुजरात में पिछले 27 सालों से बीजेपी की सरकार है। वहीं बीजेपी के खिलाफ गुजरात में कई आरोप लगाए गए, लेकिन इस बार बीजेपी ने अपने 40 बेहतरीन नेताओं को मैदान में उतारा था। वहीं इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ था कि नरेंद्र मोदी पहली बार प्रधानमंत्री बनने के बाद गुजरात में हर घर जाकर वोट मांग रहे थे। इसके साथ ही इस बार कांग्रेस और आम आदमी पार्टी विकास को गुजरात में मुद्दा बनाकर लड़ रही थी, लेकिन आरबीआई की रिसेंट रिपोर्ट के अनुसार गुजरात में 9% सक्सेस रेट है। इस वजह से इनका ये मुद्दा भी फेल हो गया। वही सवाल ये उठता है कि जब बीजेपी की सरकार में लोगों को सारी सुविधाएं मिल रही हैं तो वो और कोई सरकार लाने का क्यों चाहेंगे। वहीं गुजरात चुनाव में अरविंद केजरीवाल ने जिस तरह से दाव खेलने की कोशिश की थी, वो सभी पूरी तरीके से फेल हो चुके हैं। हालांकि अनुमान लगाया जा रहा है कि शायद केजरीवाल को गुजरात में दो सीटें मिल सकती हैं। वहीं कांग्रेस के 40 से 50 सीटें मिलने का अनुमान है और भाजपा को 150 सीटें मिलने का अनुमान है।
ऐसी ही लेटेस्ट खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।